उपराश्टुपती एम विकण्यान आईडो ने गुरुग्राम में दीन बंधू सर्चोटुराम के लेख और भाष्णों पर आधारित पुस्तका किया विमोचन कहा दीन बंधू सर्चोटुराम ने किसान हित में कृशी सुधारों की नेंग रखी उपराश्टुपती एम विकण्यान आईडो ने गुरुग्राम में पैरालंपिक हिलो आडियों को किया सम्माने कहा दूसरे राज्या भी हर्याना से लेप्रेड़ना राश्ट व्यापी टी का करणा भ्यान में एक और नया खिर्टी मान स्थापित असी करोड से अधी कोविड उननीस रौधी टी के लगा कर देश ने हासिल की नई उपलक थी आर प्रदेश सरकार ने महामारी अलर्ट सुरक्षित हर्याना की अवधी को चार अक्टूबर तक बढ़ाया कोविड नाइटीन उप्युक्त व्यवाहर की अनुपालना के साथ महाविद्यालियों को खोनले की मिली अनुमती नमस्कार मैं सारिकार शर्मा अब समाचार विस्तार से उपराश्टपती एम वेकाईया नाइडू ने आज गुरुग्राम में दीन बंधू सर्चोटूराम के लेखव भाशनों पर आधारित पुस्तक के पांच खंडों का विमोचन किया इस अफसर पर मुख्या मंत्री मनोहलाल और दीन बंधू सर्चोटूराम के नाती एवं पूरु केंद्रिय मंत्री चाधरी बिरेंदर सिंग भी उपस्ते थे इस अफसर पर उपराश्टपती ने कहा कि नई पीढ़ी का हमारे पूर्वजों से परिचय कराना बहुत जरूर जिसने खुद किसान रहते हुए जो समस्या देखी हो वो ही उनके समाधान की बात कर सकता है इस संकरन को प्रकासित करने के लिए मैं हरियाना अकाड़ेमी ऑफ हिस्टरी अंड कल्चर की सरहाना करता हूं और विसे शुरुप में मुख्य मंत्री को भी अभिनान करता हूं क्योंकि यह संकरन बहुत जरूरी है हमारा नौपीडी इस लोग को मौलम होना चाहिए हमारा पुरोजों ने कितना तपस्या किया कितना काम किया उनका भासन उनका विदेकर और उनका विवहार उनका कामकाज के बारे में नया पीडी को मौलम होना बहुत जरूरी है इस अफसर पर मुख्य मंत्री ने कहा कि चौधरी छोटू राम ने हर वर्ग के लिए काम किया कर्मचारी वर्ग के लिए आठ घंटे काम का कानून उनके परियासों से पास हुआ अंग्रेजी शासन में किसानों के हालात कैसे सही हों इसके लिए उन्होंने कानून बनाई हम सब जानते हैं कि एक महान समाज सुधारक चौध चौधराम जी वो अच्छे विद्वान पढ़े लिखे वकील और वकील के साथ उन्होंने ट्रेक्टिस करते हुए समाचार पत्रों के साथ जिस प्रकार का एक सजीवत उनका एक समंद जैसे अपने विचारों को किस प्रकार से आगे बढ़ाना और जैसे अभी फिल्म में दर्शाया गया कि अपने सारजनिक काल में उन्होंने हर क्षित्र को आगे बढ़ाया चाहे उद्द्योग हो चाहे वेपार हो क्यों किसा करते हैं कि वपारियों के लिए भी ये जो आठ घंते का काम करने का जो कानून है ये उन्हीं के कारेकाल में पास हुआ उपराश्टपती एम वेकईया नाईडू ने आज गुरुग्राम में पैर आलंपिक हिलाडियों को सम्मानित किया इस अफसर पर मुखे मंत्री बनोहर लाल भी उपस्ते थे समारों में उपराश्टपती वेकईया नाईडू ने कहा कि मुझे खुशी है कि पैर आलंपिक हिलाडियों को सम्मानित करने का मौका मिला उन्होंने कहा कि हर्याणा ने पूरे देश का नाम रोशन किया है पूरे देश को आप पर गर्व है उन्होंने प्रदेश सरकार और मुखे मंत्री की खिलाडियों को प्रोचसाहित करने के लिए सराहना की उप्राश्ट पती ने कहा कि हर्याना ने देश के समी राज्यों को प्रेरित किया है मुझे उम्मेद है दूसरे राज्ये भी हर्याना से प्रेरना लेंगे इस वर्ष के टोक्यो वलंपिक्स और पैरा वलंपिक्स में भारतिय दल का प्रदर्सन बहतिर रहा इस वर्ष के केदम में देश ने सबसे अधिक पतक जीते मैं विसेश रूप में हरियाना प्रदेश को अभिननर करना चाहता हूँ अपना देश के रिए उन्नित पतक जीते इसमें से पांच स्वन्न पतक और रज़त पतक और छे कांसे पतक शामिल है इसमें से चे पतक हरियाना के किडाडियों ने जीते है इसले विसेश रूप में जब मुझे वनोहर राजी ने बताया तो मैंने तुरंत स्विकार किया मैं जरूर हरियाना आऊंगा और इन बच्ची बच्चों से मिलूँगा च्योंकि उनको अभिननन करना प्रोच साहन करना देश में कोरोना के खिलाफ जारी जंग में राश्ट्र व्यापी टीका करना भ्यान में एक और नया किरतिमान साबित हुआ है देश ने 80 करोड से अधिक कोविड-19 रोधी टीके लगा कर नई उपलब्धी हासिल कर ली है अब तक 80 करोड 43 लाख 72 हरजार से अधिक टीके लगाई जा चुके है स्वासे मंत्राले ने बताया है कि कल टीकों की 85 लाख 42 हजार से अधिक खुराग दी गई देश में पिछले 24 घंटे में कोरोणा के 30,773 नए मामले दर्च किये गए हैं इस अधि में 38,945 लोग स्वस्थ हुए हैं अब देश में कोरोणा के सक्रिय मामलों की संख्या 3,32,158 रह गई है प्रदेश ने भी 2 करोड 7,76,000 से अधिक कोरोना रोधी टीके लगाने का खिर्तिमान हासिल कर लिया है प्रदेश में कोविट से 7,60,000 से अधिक लोग स्वस्थ हो चुके हैं जबकि 93 मामले फिलहाल सकरे हैं वहीं कोविट से स्वस्थ होने की दर 98,69 प्रतिशत है प्रदेश सरकार ने महामारी अलर्ट सुरक्षित हर्याना की अधिक को 4 अक्टूबर तक बढ़ा दिया है प्रदेश की मुखे सच्चीव विजेवर्धन ने सभी जिला उपायुक्तों वह हर्याना पुलिस महानी देश को इस संबंध में आदेश जारी किये हैं आदेशों के अनुसार कोविड-19 उप्युक्त व्यवाहर की अनुपालना के साथ महाविद्याले और पॉलिटेक्निक खोलने की अनुमती दी गई है इन नेमों के अनुपालना की जिम्मेदारी उच्चतर शिक्षावी भाग और तक्निकी शिक्षावी भाग को दी गई है इसके अलावा विश्व विद्याले को कक्षाओं को 15 अक्टूबर तक ऑनलाइन माध्यम से ही चला आनिन का निर्देश दिये गए है विश्व विद्याले में विद्यार्थियों को कक्षाओं में आनल की अनुपती देने का निर्देश 15 अक्टूबर के बाद प्रदेश में कोरोना की स्थीती को देख कर लिया जाएगा इस दोरान विश्व विद्याले प्रशासन को ये सुनिश्चित करना होगा कि विश्व विद्याले के सभी शिक्षकों, कर्मचारियों और विद्यार्थियों की टीका करण प्रक्रियाप पूरी हो चुकी हो प्रधान मंत्री नरेंदर बोधी ने स्वंप को मिली उपहारों और समरेती चिनों की निलामी को लेकर ट्वीट किया है अपने ट्वीट में प्रधान मंत्री ने कहा कि निलामी में ओलंपिक नायकों के विश्येश समरेती चन्न भी शामिल है प्रधान मंत्री ने लोगों से इस नीलामी में हिस्सा लेने की अपील की उन्होंने कहा कि नीलामी से प्राप्त राशी नमामी गंगे पहल में इस्तेमाल की जाएगी अपने ट्वीट में प्रधान मंत्री ने एक वीडियो भी साजा किया स्वार्ण इम मौका है जहां वो माननी अप्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को मिले उपहार जो राष्ट्रिय गौरव के प्रतीक है उन्हें इई उक्षन के जरीय खरीद सकते हैं इन उपहारों में उलिम्पियन नीरत चोपड़ा को स्वर्ण पदक दिलाने वाला जैवलिन अयोध्या में निर्मान आधीन रामलला के मंदर, चार धाम और वानानसी के रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर के प्रतीरूप से लेकर कई बहुमूल्य उपहार शामिल है प्रधान मंत्री जीत्वारा तेश को समर्पित इन उपहारों को अब आप भी अपने जीवन का हिस्सा बना सकते हैं आप 17 सितंबर से 7 अक्टूबर के बीच pmmementos.gov.in पर जाकर इस इउक्षन में भाग ले और इन बहुमूल्य उपहारों को अपने घर लाने के अद्भुद अवसर का लाब उठाएं इस इउक्षन से अर्जित संपूर्ण राशी मा गंगा को अविरल और निर्मल करने के अभियान नमामी गंगे कोश में जमा की जाती है मुखे मंत्री मनोहर लाले शनिवार को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से उपायुक्तों एवं अन्य संबंधित जिला अधिकारियों के साथ मेरी फसल मेरा ब्योरा के तहट फसलों के सत्यापन, फसलों की खरीद की तयारी परिवार पहचान पत्र में आए और देव्यांगों के सत्यापन की समिक्षा के लिए बैठकी मुख्य मंत्री ने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि विपनन सत्र 2021-22 के दौरान खरीफ फसलों की खरीद के लिए परियाप्त विवस्था सुरिश्चित की जाए ताकि किसानों को अपनी फसल बेचने में कोई परिशानी ना हो उन्होंने अतिरिक्त खरीद केंदरों की सापना के लिए आवश्यक स्थानों की समय रहते पहचान करने को भी कहा मुख्य मंत्री ने कहा कि मंडियों में मजदूरों की उपलब्धता की समय पर विवस्था करने के साथ ही परियाप्त संख्या में ड्रायर्स, तराजू, बारदाना और सिलाई मशीन उपलब्ध होना भी सोनिश्चित करें खरी फसलों की खरीद 25 सितंबर से शुरूर होगी उन्होंने कहा कि किसानों की सुविधा और फसलों की परिशानी मुक्त खरीद सुनिश्चित करने के लिए यदि आफशकता हो तो मंडियों या खरीद केंद्रों की संख्या बढ़हाई जाए प्रदेश में सितंबर महा में इस वर्ष अधिक बारिश दर्च की गई जिसके चलते धान की फसल में बढ़ोतरी होने की उम्मीद है भीवानी जिली में भी सितंबर महा में अब तक 56 mm बारिश दर्च की गई है जिसे नाकेवल फसलों को पानी मिला है जबकि भूमी का तजलस्तर में भी सुधार हुआ है भीवानी के जिला क्रिश्य अधिकारी ने बताया कि ये सितंबर महा में 1995 के बाद वर्ष 2021 में अब तक की सबसे अधिक बारिश है और उने कहा कि सितंबर महा में हुई बारिश से धान वचारे वाली फसलों को अच्छा लाब हुआ है और बारिश से भूमी का तजलस्तर में भी व्रिद्धी हुई है पास में लगबग हमारा एरिया जो है दो लाख हेकटेर गया दो लाख एकट बिजाई हुआ है जिले में पिवाली में जिसमें से 1,13,000 में आंचिकलोस है कपास में और वाकी 12,000 जो यह कड़ा है उसमें 26% से ज्यादा लोस किसानों ने बताया कि बारिश के चलते गाओं के जोहर वर तालाबों में पानी परियाप्त मात्रा में पहुँच गया है और अब उन्हें नहरी पानी और ट्यूवेल पर निरभार रहने की ज़रूरत नहीं पड़ी उन्होंने बताये कि अच्छी बर साथ के चलते घास के मैदानों में मवेश्यों के लिए प्रयाप्त मात्रा में चारा भी उत्पन हो गया है इसे उनके पशुब पालन को भी बढ़ावा मिला है ज़्यादा बेनिफिट होने वाले हैं लाइट का ही ले लीजिए जो घरों में चल रहे थे वह आज इसी बंद हो गए तो लाइट की बहुत जादा बचत होई किसान जो ठेक में ट्यूल चला रहा था जो डीजल लगता था उसकी बचत होई तो बारिश का तो बहुत जादा ह में फाइडा था तो बहुत बड़ी आम मुकब होई है बारिश की बाठ थी कि अमड़ी लेट भी हो रही थी बुट फादा इस बारस जामा धार था नंगी तो बहुत बड़ी आदा था जारे जोड लूं के पड़ेते शारेला ब्रहां सारे मोजों की बारिस के इसके बारिस की तो बहुत बाठ थी जी कई दनम बारेस आई इतनी लेट बारेस आई इतनी मोज भी कर दी बार अंत में इस बुलेटिंग के मुख्या समाचारिक बार फिर प्राश्टपती एमवेकईयान आईडू ने गुरू ग्राम में दीन बंधू सर छोटू राम के लेखो और भाष्णों पराधारिक कुस्तक का किया विमोजन कहा दीन बंधू सर छोटू राम ने किसान हिट में क्रिशी सुधारों की नेव रखी प्राश्टपती एमवेकईयान आईडू ने गुरू ग्राम में पैरालंपिक खिलाडियों को किया सम्मानिव कहा दूसरे राज्य भी हर्याना सिले प्रेड़ना राश्ट्व यापीटी का करणा भ्यान में एक और नया की इतिमान स्थापेत अस्ती करोड से अधिक कोविड-19 रोधी टी के लगा करदेश ने हासिल की नई उपलब थी आर प्रदेश सरकार ने महामारी अलर्ट सुरक्षित हर्याना की अधिक को चार अक्टूबर तक बढ़ाया कोविड-19 उप्युक्त व्यवहार की अनुपालना के साथ महाविद्यालियों को खोलने की मिली अनुमती सभी दर्शकों से अपील है कि आप जब भी घड से बाहर निकले तब मास्क जरूर पहने दोगज की दूरी बनाए रखे और एक नेमित अंदराल पर अपने हाथ धोती रहे और अगर आप पात रहें तो टीका करण अवश्य करवाएं तब ही आप कोरोना महमारी से बच सकते हैं आज के बुलेटिंग में बस इतना ही नमस्कार